हेलो नमस्कार दोस्त आप सभी को सब्सक्राइट लगफी व्लोगर में दोस्तों कि आप लोग दोस्तेस में एक ऐसी बाइक लेने का सोच रहे हैं जो कि एक कमफर्टेक हो मतलब की कमफर्टेबल बाइक हो एक अच्छी बिल्ड क्वाल्टी प्रोवाइट करती हो अच्छा एंजन देखने को मिल जाए ब्रेकिंग पावर अच्छी देखने को मिल जाए जो फूचेर्स था या फिर मालेज अच्छा देखने को मिल जाए तो आज मैं आप लोग प्रस्टे-उड करने वाला हूँ और आप एको को पताने हो लें इस बाइक के 2023 के कुछ हैलेंट स्पैसिफिकेशन, फीचर्स, मैलेश, धन प्रैस्ट क्या होने वाला है और दोस्ते ये OBD E20 फेस्टु वाला वेरेंट है जो कि टोटली अपडेट कर दिया है अपको टोटली अपडेट वाले ग्राफिक्स देखने को मिलता है जो कि 110 CC के सेग्मेंट में अधर आपको को बाइक में देखने को नहीं मिलता है और लोग भी पसंद करते हैं इस बाइक को साइट पोटली अपडेट वाले ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं यूनिक पैटेंग देखने को मिल जाएगा इस प्रकार का पूरा सैट का प्रोफाइल जो कि आई होप आप एको को अच्छा लग रहा होगा और लोगों को भी पसंद आता है क्योंकि 110 CC के सेग्मेंट पर बहुत अच्छे फीचर्स प्रोवाइड करती है अब बात के लिए तो इस पैक के इंजन के बारे में तो इस पैक में आप लोगों को 115.4 CC का 4 stroke single cylinder electronic ignition वाले इंजन देखने को मिलता है जो कि आता है OBD phase 2 E20 के साथ में totally update होकर जिसकी max power है 8.4 PSK जो max tower के वो 9.8 Nm की and 5 speed का manual transmission आपको देखने को मिल जाएगा and यहाँ पर आप देखेंगे तो Corvator version यूज किया गया जैसे कि आप यहाँ पर fuel को on-off कर सकते है manually and leg guard देखने को मिल जाएगे glossy black finishing में exhaust catilator देखने को मिल जाता है matte black finishing के साथ में आता है and अब चलते हैं second side engine profile के तरफ यहाँ पर आप देखेंगे Bajaj का logo देखने को मिलता है self and kick दोने को option आपको देखने को मिल जाएगा नीचे side में देखेंगे rear के brake lever देखने को मिल जाएगे and rear profile की तरफ आ जाएगे तो यहाँ पर आपको single barrel exhaust देखने को मिलता है लेकिन माप कीजएगा इस bike में battery connection नहीं है क्योंकि bike अभी unload हो कर आई है तो मैं आपको को ऐसे ही दिखा देता हूँ and features बहुती अच्छे यूश किये गए है एक बार मैं आपको चाबी दिखा दू कुछ इस पकार की बजाच का logo देखने को मिल जाएगा and इसी मीटे console के अदर आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड में आपको speedometer देखने को मलता है जिसकी max speed है 120 की जैसे कि आप देख रहे है chrome treatment भी use कियागा surrounding में and right साइड में आपको display देखने को मिलेगा जिसके अदर आपको feel ignition tip meter km gear position जैसे features आपको देखने को मिल जाएंगे जिसको आपको पिंसाब से change भी कर सकते है and यहाँ पर mode का भी button है and chrome switching में आपको handle bar देखने को मिलता है comfortable riding posture वाला left side में आपको single mirror देखने को मिल जाता है sport यसा शॉर्ट सा यूस किया गया है and यहाँ पर high beam, low beam का switch है ऊपर side passing का switch है indicator, horn का switch देखने को मिल जाएगी second side में secondary mirror का option है and यहाँ पर आपको headlight on off करने का switch देखने को मिलता है self का switch है, एक अच्छी जी gripping यहाँ भी देखने को मिलती है बजाच की and आप देख लेते हैं इस बाइक के fuel tank area को यहाँ पर आप लोगोगों के साथ में देखने को मिल दाता है fuel tank area जो की बहुत अच्छा है and chrome finishing के साथ में आपको fuel cap देखने को मिल जाएगा जिसके उपर आपको E20 की bedging को मिलती है जो की OBD phase 2 के साथ में totally update कर दी गई है and इसी के उपर आप लोगों को tank pad भी देखने को मिल दाएगा जो की कुछ इस परकार के यूज़ कियागा 5 roddy के साथ में आता है single seat देखने को मिलती है जो की दोस्तो बहुत जी soft and comfortable material के साथ में यूज़ की गई है radar and peeling comfortably bed सकते हैं comfort tech की bedging यूज़ की गई है बहुत यची breaking power को produce करती है एक बार मैं आपको ring दिखा दूँ ये बिस की जो की left side में यूज़ की गई इस bike के and जो caliper है वो आपको golden finishing में देखने को मिलते हैं and यहाँ पर आपको suspension देखने को मिलते हैं जो की है telescopic suspension बहुत ये soft and comfortable रहते हैं reflectors देखने को मिलते हैं comfort tech की badging यूज़ की गई है and rear side में आप देखेंगे तो SOS nitro suspension देखने को मिलते हैं जो की spring loaded है and यह golden finishing के साथ में आते हैं and rear में जो आपको breaking power देखने को मिलती है वो आती है 110 drum brake के साथ में and इसी में आप लोगों को CBS technology भी देखने को मिल जाती है जिससे कि आप front की brake को यूज़ करेंगे तो automatically rear की brake यूज़ हो जाती जिससे braking power और ज़्यदा enhance हो जाती है suspension भी आप लोगों को बहुत ही रबर्दस देखने को मिल जाएंगे तो चले ब चलते हैं इस bike के front में और बात करेंगे इस bike के tires and wheels के बारे में तो front में आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं tubeless के tire जिनका tire size है 80 by 100, 17 inches matte black alloy wheels के साथ में आते हैं एक बार मैं आप लोगों को size दिखा देता हूँ आपको दिखा दू फ्रेंट से तो कुछ इस प्रकार की है चोड़ा एची यूश की गई है rear side में भी आपको tubeless ही tires देखने को मिल जाएंगे लेकिन जो tire size है वो भी आपको यहाँ पर same ही देखने को मिल जाता है 80 by 100 के आते हैं tubeless यूश कियागे 17 inches है allow abils आपको same ही देखने को मिल जाएंगे ABS ring यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन यह CBS technology के साथ में आती है single channel ABS है यहाँ पर and tear की gripping power आप देख सकते हैं right side का आपको foot pad देखने को मिलता है जो की long position के साथ में आता है and यहाँ पर आपको side stand cut-off का system देखने को मिल जाएगा जिसका ignition meter concept यूश किया गया है so overall दोस्तों कुछ इस प्रकार का पूरा walk around rock Adam में आपको इस बाइक का प्रेस बता दू जो की है 79,600 के अप्रोक्स में and जो enterprise लकनो का वो है 95,200 के अप्रोक्स में तो I hope दोस्तों आप लोगो को आज की व्लोग अच्छी लगए यूँकि तो please channel को subscribe करेगा and मिलते हैं आप लोगों से बहुत ज़ी नेक्स व्लोग में तब तक लिए take care and bye bye